हेलो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल JDS LawGuruji में। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और लोग अच्छी तरीके से समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि देखिए टॉपिक क्या है, पहले टॉपिक बता देता हूँ कि जो प्रॉपर्टी होती है उसका बंटवारा कैसे कैसे होता है, ठीक है। क्योंकि आजकल की जो ज़्यादातर लड़ाई है वो प्रॉपर्टी के ऊपर ही है। प्रॉपर्टी के ऊपर भाई भाई का कत्ल करता है, घर में लड़ाई होती है, कलेश होती है, पचास चीज़ें होती हैं। तो आज प्रॉपर्टी के ऊपर ही आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, प्रॉपर्टी का बंटवारा कैसे होता है, क्योंकि मोस्टली लोग ये समझते हैं कि हम अरे प्रॉपर्टी तो हमें मिलनी मिलनी है मिलनी मिलनी है, लेकिन एट the end जब प्रॉपर्टी का बंटवारा होता है तो उनके हाथ कुछ भी नहीं आता, ठीक है। ये नहीं है कि आप प्रॉपर्टी के लालच में बैठे रहिए, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कहाँ आपका हक है और कहाँ आपका अधिकार है, ठीक। तो दोस्तों अगर प्रॉपर्टी की बात की जाए, प्रॉपर्टी दो टाइप की होती है, एक तो होती है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी और एक ancestral property. Self acquired property जो होती है वो एक तरीके से होती है जो खुद की कमाई प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। और जो ancestral property होती है वो होती है पूर्वजों की, जो ऊपर से पीढ़ी पर पीढ़ी चले हुए आ रही है, ठीक है। अब खुद की कमाई मतलब कि एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ, जैसे मैं हूँ और मैं आज की डेट में कुछ प्रॉपर्टी खरीदता हूँ, कोई प्लॉट खरीदता हूँ, कोई फ्लैट खरीदता हूँ, अपनी इनकम से खरीदता हूँ, जो कि मेरी मेहनत की इनकम से है, वो सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होगी। और जो ancestral property होगी वो कहीं ना, वो होगी जो मेरे दादा की कमाई की है, जो मेरे दादा के पापा की कमाई है की है, जो ऊपर से पीढ़ी दर पीढ़ी चलते हुए आ रही है, वो जो मतलब कि एक तरीके से जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते हुए आ रही है वो होती है ancestral property. और जो सेल्फ एक्वायर्ड होती है वो खुद की कमाई हुई होती है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि सेल्फ एक्वायर्ड क्या होती है और ancestral property क्या होती है। अब तो एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं कि एक ए है, ठीक, और ए की शादी हो जाती है बी से। ए और बी हस्बैंड वाइफ हैं और इनके चार बच्चे हैं सी डी ई एफ, ठीक। ए बी के चार बच्चे हैं C D E F. A B C D में थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए सोच सोच के बोल रहा हूँ। तो जो ए है उसके चार बच्चे हैं C D E F, B उसकी वाइफ है। तो ए ने कोई भी अपनी प्रॉपर्टी को लेकर अपनी विल नहीं बनाई है कि हाँ भाई मैं मेरी जो सेवा है या जो आ, मेरा ख्याल रखा है वो मेरे इस बेटे ने रखा है तो मेरी प्रॉपर्टी इसके नाम होनी चाहिए, कोई विल नहीं बनाई है। एक ही अचानक डेथ हो जाती है, तो एक ही डेथ के बाद प्रॉपर्टी जो चारों बच्चे हैं उनमें बराबर तो बटेगी बटेगी, लेकिन वही पार्ट उसकी वाइफ को भी मिलेगा, ठीक है। जो तो इसका मतलब ये है कि जो प्रॉपर्टी है वो पांच हिस्सों में बटेगी, चारों बच्चों में और जो उसकी वाइफ है उसमें, ठीक। तो बहुत से लोग इस वहम में रहते हैं कि फादर की डेथ के बाद जो प्रॉपर्टी है वो सीधे बच्चों में बटेगी सिर्फ नहीं, जो प्रॉपर्टी है वो पांचों में बटेगी। अब दूसरा क्वेश्चन दोस्तों ये आता है कि जो ancestral property है, मतलब जो पूर्वजों की प्रॉपर्टी है, क्या हम जैसे मान लीजिए मेरे मेरे हाथ में आ गई है वो, ठीक है, तो क्या मैं उस प्रॉपर्टी को बेच सकता हूँ? जी बिल्कुल नहीं। उस प्रॉपर्टी में जिस जिसका अधिकार है, ठीक है, जैसे कि आ, मेरे बाबा की प्रॉपर्टी थी तो मेरे फादर का भी अधिकार होगा, मेरे भाइयों का भी अधिकार होगा, और क्या पता ताऊ चाचा का भी, जो भी ताऊ चाचा भी होंगे तो उनका भी अधिकार होगा। तो उस प्रॉपर्टी को मैं अकेले नहीं बेच सकता हूँ। उस प्रॉपर्टी को बेचने के लिए मुझे सबकी रजामंदी चाहिए होगी, तभी मैं उस प्रॉपर्टी को बेच सकूंगा। ठीक है, ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब एक और क्वेश्चन आता है कि जो सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होती है, मान लीजिए कि कोई प्रॉपर्टी है जो खुद से कमाई गई है, तो क्या हम उसमें जैसे ए और बी का ही ले लेते हैं, तो जो ए था, ए की खुद की कमाई प्रॉपर्टी में क्या सी बोल सकता है कि हाँ भाई अब मैं बहुत थक चुका हूँ, अब बंटवारा करो और जो ये प्रॉपर्टी तुमने कमाई है इसको बांटो? ठीक, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब तक ए की खुद की विल नहीं होगी, ए की इच्छा नहीं होगी, वो उस प्रॉपर्टी को नहीं बांट सकता, क्योंकि वो उसकी खुद की कमाई हुई है। ठीक है, उसमें जो उसके बच्चे हैं सी डी ई एफ, वो कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, उनका कोई अधिकार नहीं है उस प्रॉपर्टी के अंदर। ठीक, जब एक ही मर्जी होगी वो विल बनाएगा, या जैसे वैसे मरने के बाद तो उनकी होनी होनी है, लेकिन अगर वो उससे पहले, मरने से पहले बना देता है कि जो मेरी प्रॉपर्टी है वो सिर्फ सी को ही मिलनी चाहिए, तो, तो जो और बच्चे हैं A B C D D E F, ठीक है, वो उनको कुछ भी नहीं मिलेगा, वो ऐसे ही ताली बजाते रह जाएंगे। ठीक, तो ये हो गया दूसरा कि जो सेल्फ रिक्वायर्ड प्रॉपर्टी है वो जिसकी प्रॉपर्टी है उसी का अधिकार होता है, वो किसमें उनको बांटे जिंदा होते हुए, मरने के बाद तो वो ऑटोमेटिक सब में बट जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। एक बार और बता देता हूँ आपको, जो सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी होती है वो खुद की कमाई हुई होती है, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो बंदा खुद अपने जीते जी जिसको चाहेगा उसको दे सकता है, मरने के बाद बच्चों में और वाइफ में बराबर बढ़ जाएगी। ठीक है, उसमें कोई भी बच्चा ये नहीं बोल सकता कि हाँ भाई मेरा अधिकार है, मुझको ये प्रॉपर्टी, अब इस प्रॉपर्टी में से हिस्सा चाहिए। ठीक, ध्यान रखिएगा, ये होती है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी। फिर ancestral property जो होती है वो होती है पूर्वजों की, उसमें आपका पूरा अधिकार है, जितना आपके फादर साहब का अधिकार है प्रॉपर्टी में उतना ही आपका अधिकार है। मतलब जितने भी भाई बहन, जितने भी ताऊ चाचा भाई बहन जितने भी होंगे सब में बराबर बराबर बटेगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके और फादर आपके पापा में बटेगी। ठीक, उसमें जो है जितने भी लोग उनके होंगे उनमें बराबर बराबर बढ़ जाएगी। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो बिल्कुल पूछिए, कमेंट कीजिए, इंस्टाग्राम पे डीएम कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। Okay, bye bye, tata, take care.